Electric weighing machine एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग हर उस जगह पर किया जाता है जहां किसी भी चीज के वेट को मेजर करने की आवश्यकता होती है। हमारी डेली लाइफ में इसका सबसे ज्यादा इस्तेमाल किराना, सब्जी और फल की दुकान पर देखने को मिलता है। वेट मेजर करने के लिए तराजू और इलेक्ट्रिक वेइंग मशीन का इस्तेमाल सबसे ज्यादा किया जाता है और इसके इजी टू यूज होने के कारण मार्केट में इसकी डिमांड भी काफी तेजी से बढ़ी है। इसलिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा वीडियो जिसमें आपको इलेक्ट्रिक वेइंग मशीन मैन्युफैक्चरिंग की हर एक जानकारी दी जाएगी। इलेक्ट्रिक वेइंग मशीन के दो मेन कंपोनेंट्स होते हैं, एक इसका बेस और दूसरा इसका डिस्प्ले यूनिट जो हमें वजन दर्शाता है। इलेक्ट्रिक वेइंग मशीन के बेस को बनाने के लिए सबसे पहले मेटल प्लेट की जरूरत होती है जिस पर सभी कंपोनेंट्स को असेंबल किया जाता है। इसमें transformer, load cell, battery, relay और पीसीबी यानी प्रिंटेड सर्किट बोर्ड का इस्तेमाल किया जाता है। बैटरी ही पीसीबी यानी मदरबोर्ड को पावर सप्लाई प्रोवाइड कराती है। जनरली ये बैटरी 6 वोल्ट की होती है। इस बैटरी को डिजायर्ड वोल्टेज प्रदान करने के लिए ट्रांसफार्मर का उपयोग होता है जो 220 वोल्ट के वोल्टेज को 6 वोल्ट के वोल्टेज में कन्वर्ट करता है। इन सभी कंपोनेंट्स को लगाने के बाद इसमें लोड सेल लगाया जाता है जिसकी सहायता से ही हमें मशीन पर रखे हुए वजन का पता चलता है। लोड सेल वेइंग पैन से डायरेक्टली कनेक्ट होता है। जब लोड सेल के ऊपर वेट रखते हैं तो ये वेट द्वारा लगाए गए फोर्स को प्रोपोर्शनल इलेक्ट्रिक इनपुट सिग्नल में चेंज करता है, जिसे एम्पलीफाई, कैलिब्रेट और डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करके पीसीबी द्वारा डिस्प्ले पर दिखाया जाता है। सभी कंपोनेंट्स को बेस प्लेट पर माउंट करने के बाद इन्हें आपस में केबल्स, एफआरसी कनेक्टर्स की सहायता से कनेक्ट कर दिया जाता है, जिसके लिए रिक्वायर्ड इलेक्ट्रिक सर्किट के अनुसार इनकी सोल्डरिंग की जाती है। इतने प्रोसेस के बाद बेस प्लेट की माउंटिंग कंप्लीट होती है। अब इस सिस्टम को इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई देने के लिए पावर कॉर्ड को सर्किट से कनेक्ट किया जाता है। अब डिस्प्ले यूनिट की सोल्डरिंग की जाएगी। सोल्डरिंग कंप्लीट होने के बाद इस बेस प्लेट को कवर लगाकर ढक दिया जाता है और इसे कैलिब्रेशन और टेस्टिंग के लिए भेज दिया जाता है। टेस्टिंग हो जाने के बाद इसमें बटन्स, स्टिकर्स आदि को लगाया जाता है। कुछ वेइंग मशीन में डिजाइन रिक्वायरमेंट्स के अनुसार एक वर्टिकल स्टैंड डिस्प्ले या एक सेकेंड डिस्प्ले भी लगाई जाती है। इसके बाद कवर को बेस प्लेट पर बोल्ट्स और स्टड्स की सहायता से असेंबल कर दिया जाता है। अब लास्ट में इसमें वेइंग पैन लगा दिया जाता है। अब आपकी वेइंग मशीन तैयार है।
इसके बाद इस मशीन को एक बार फिर टेस्ट किया जाता है। इसके बाद इस मशीन को पैक करके मार्केट में सप्लाई के लिए डिस्पैच कर दिया जाता है। Electric weighing machine manufacturing का व्यवसाय शुरू करने के लिए रॉ मटेरियल्स के रूप में मेटल और steel plate, bolts and studs, battery clamps, electrical components जैसे PCB, load cell, transformer, battery, switches, cables, FRC connectors, power cord आदि का इस्तेमाल किया जाता है। जबकि मशीनरी के रूप में आपको temperature control soldering station, hand tools जैसे रेंच, प्लायर, स्क्रू ड्राइवर एटसेट्रा और टेस्टिंग इक्विपमेंट की जरूरत होगी। इस व्यवसाय को शुरू करने के लिए 3 से 5 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन और 800 से 1200 स्क्वायर फीट एरिया तथा 2 से 3 मैन पावर की आवश्यकता होती है। इस व्यवसाय को आप 4 से 6 लाख के इन्वेस्टमेंट के साथ शुरू कर सकते हैं। पूरी क्षमता से काम करने पर प्रतिदिन लगभग 100 इलेक्ट्रिक वेइंग मशीन्स बनाई जा सकती है और इस व्यवसाय से सालाना 15 से 20% तक का मुनाफा कमाया जा सकता है। अगर आपके पास निवेश के लिए धन की कमी है तो आप सरकार द्वारा चलाई जा रही PMEGP योजना का लाभ उठा सकते हैं। 20 लाख तक सर्विस सेक्टर और 50 लाख तक मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की लागत के प्रोजेक्ट इस योजना के अंतर्गत आते हैं। आपके वर्क के अनुसार सब्सिडी भी प्रदान करने का प्रावधान है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसे ही शानदार बिजनेस आइडियाज के लिए उद्यमी ऐप को अभी डाउनलोड करें और विजिट करें Udyami India की आधिकारिक वेबसाइट www.udyami.org.in पर। बिजनेस से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर 7526000444 पर भी संपर्क कर सकते हैं।